शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 171। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, इंग्लिश की वर्कशीट है लिख लेंगे, क्लास लिख लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। आज आपकी इंग्लिश की वर्कशीट आई है, देखते हैं आज हम इसमें क्या सीखेंगे नया। तो यहाँ पे आज हम उसी पोएम को पढ़ने वाले हैं, granny granny please comb my hair. Good morning dear childrens, recite the poem, यानी कि जो हमने अभी पोएम पढ़ी थी कौन सी, granny granny please comb my hair, from the text book and do tell us. ठीक है, पढ़िए और उसके बाद मुझे बताइए, does the little girl love her granny? Yes. क्या लिटिल गर्ल अपनी दादी को प्यार करती थी? यस, बहुत ज़्यादा, लव अ लॉट, है ना, बहुत ज़्यादा वो प्यार करती थी। Grandparents always have time for us, यानी हमारे ग्रैंड पेरेंट्स जो होते हैं उनके पास हमेशा हमारे लिए समय होता है, no matter how busy they are. उनके लिए ये मैटर नहीं होता कि वो कितने ज़्यादा बिजी है, लेकिन वो हमेशा कहीं ना कहीं हमारे लिए समय निकाल ही लेते हैं। We also love spending time with them, और हमें भी बहुत अच्छा लगता है अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ टाइम बिताना, है ना। मैं, मुझे पता है आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगता होगा अपनी दादी दादू, है ना, नाना नानी, इनके पास बैठना, बातें करना, है ना। तो हम सबको अच्छा लगता है। मम्मा पापा पास हम नहीं बैठते इतना ज़्यादा, क्यों? क्योंकि डांट पड़ती रहती है। लेकिन दादा दादी होते हैं, नाना नानी होते हैं, वो हमारी डांट कम लगाते हैं, इसलिए हम लोग उनके साथ ज़्यादा बैठना पसंद करते हैं, है ना ऐसे ही। डियर चिल्ड्रंस, प्यारे बच्चों, how do you spend time with your grandparents? आप लोग अपना टाइम कैसे, अ, ग्रैंड पेरेंट्स के साथ स्पेंड करते हैं? मतलब आपके जब ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं तो आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ क्या करते हैं टाइम स्पेंड करने के लिए, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं कि हम क्या करते हैं। Some activities are written on the balloon. कुछ एक्टिविटीज़ यहाँ आपको बलून पे दी गई है, उनको पढ़िए, उनके अकॉर्डिंग करिए। Colour the ones that you do with your grandparents. अब आपको कलर करना है उन उन चीज़ों पे जो जो आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ करते हैं। लाइक प्लेइंग, क्या आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ खेलते हैं? इफ़ यस, अगर खेलते हैं तो इसको कलर कर लीजिए कि हाँ हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ खेलते हैं। सिंगिंग, क्या आप उनके साथ गाना गाते हैं? अगर गाते हैं तो आप इसको कलर कर लेंगे कि यस मैम हम गाना भी गाते हैं। वॉकिंग इन द पार्क, यानी पार्क में टहलने जाते हैं दादू के साथ या दादी माँ के साथ, तो आप इसको भी कलर कर सकते हैं। ईटिंग, उनके साथ खाना खाते हैं तो आप इसको भी कलर कर सकते हैं। इनफैक्ट जब मैं छोटी थी मैं तो अपनी दादी के हाथ से ही खाना खाती थी, बड़ा मज़ा आता है ना। तो आप लोग इसे कर सकते हैं जो जो आप अपने दादा दादी के साथ करते हैं, जैसे आप अपना टाइम स्पेंड करते हैं दादा दादी के साथ, तो आप उसको कर लेंगे आसानी से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं अब हम लोग जल्दी जल्दी। तो देखिए यहाँ लिखा है हेयर, यहाँ आपको पिक्चर दी गई है। In the picture given below, ये पिक्चर आपको दिखाई जा रही है। नीचे जो the children are visiting A park with her granny. यहाँ पे अपने बच्चे जो है अपने ग्रैनी के साथ यानी दादी के साथ यहाँ पे पार्क में आए हुए हैं। Let us carefully observe the picture. इस पिक्चर को ध्यानपूर्वक ऑब्जर्व कीजिए यानी देखिए और फिर आंसर दीजिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ दादी है, दादी के पास अम्ब्रेला है, बॉल है, डस्टबिन भी रखी हुई है, बच्चे हैं, बच्चों के हाथ में कुछ टॉयज़ भी हैं और फ्रूट्स भी हैं। यहाँ पे एक फाउंटेन यानी फुहारा भी लगा हुआ है, यहाँ कुछ पेड़ भी है, ग्रास यानी घास भी है, है ना। यहाँ पे सैंड बॉक्स भी है जिसमें बच्चे सैंड बॉक्स से आ, मतलब बिल्डिंग्स वगैरह बना रहे हैं। ठीक, तो चलिए आगे देखते हैं। यहाँ लिखा I am sure there are many things that you can recognise in the picture, यानी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप इस पिक्चर में रिकॉग्नाइज कर पा रहे हैं यानी पहचान पा रहे हैं। Let us write about them, चलिए इनके बारे में हम लिखते हैं। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने यहाँ इसमें से देख के लिखा देयर इज एन एप्पल, यहाँ पे एक एक एप्पल भी है। देयर इज अ डॉग, एक डॉग भी है। देयर इज, तो क्या आ जाएगा, अ अम्ब्रेला या a dustbin, D U S T dust, B I N E B I N bin, dustbin, there is dustbin. ठीक है, इस तरह से लिखते हैं देयर इज आ, तो क्या आ जाएगा, bird, B I R D bird. ठीक है, फिर आप यहाँ लिखेंगे इसी तरह से देयर इज, तो आगे क्या लिखेंगे, there T H E R E there is, तो आप क्या लिख सकते हैं, देयर इज अ बॉल. ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ पे आसानी से कर लेंगे, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और भी बहुत सारी चीज़ें, देयर इज अ डॉग, एक डॉग भी है यहाँ पे, है ना, बर्ड भी है यहाँ पे, तो आप लोग लिख लेंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ हिंट बॉक्स में आपको बताया गया both an and a are always use the singular word, यानी एन और ए दोनों का मतलब एक ही होता है। हिंदी में अगर आप लिखेंगे तो दोनों का मतलब एक आता है। An is used with vowel sound, यानी एन जो है वो हमेशा वॉवल्स के लिए इस्तेमाल होता है, ए ई आई ओ यू. आपको पता है ना हमारे इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में फाइव वॉवल्स होते हैं, ए ई आई ओ यू, है ना। और ए जो है वो सारे कॉन्सोनेंट्स के लिए यूज होता है जो वॉवल्स को छोड़कर है। ठीक, तो दोनों का मतलब एक ही है। कर लेंगे आप लोग इसे आसानी से। चलिए तो आज की worksheet को अब हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.